मानी ज्युनुचा क्रिष्ट को साख्छे बनी सरीरा प्रण रहे सम्मापनी जोनुछा प्रिष्ट को साक्षे बनी सरी राप्तार राहे सम्मा पनी परिछा आउँछा जे रमा धेरै धेरै बिजय बंदून चा जे रमा साधै साधै परिछा आउँछा जे रमा धेरै धेरै बिजय बंदून चा जे रमा साधै साधै प्रदू ये सुलाई हे दै जीवनुछा दाव पूरा दै दै प्रदू ये सुलाई हे दै जीवनुछा दाव पूरा दै दै नायन बात आसु बहन चा जाडिक दुको जाच मा पुलदा बे सहारा घेले तुच्छा थुलकाई कुलकाई नीदी थुलदा नायन बात आसु बहन चा जाडिक दुक दुक दाच मा पुलदा बे सहारा घेले तुच्छा थुकाई कुटाई नीदी थुलदा ख्रिस्ट लाई हे दै धीरास धर्दै सब चुक मा आनन मां दै ख्रिस्टिया जीवन लाई पुरा घर्णा दिश्वास योग्या पात्रा बन चा सधिया ख्रिस्टिया जीवन लाई पुरा घर्णा दिश्वास योग्या पात्रा बन चा सधिया परिच्या आउचा जीवन लाई देराई धेराई जीवन लाई जीवन लाई शाधै सधै परिच्या आउचा जीवन लाई देराई धेराई बिजे बन लोन चा जीवन लाई शाधै सधै प्राभु यसु लाई हे डे जीवन लूचा दर पूरा घर्णा डे बिजे बन लूचा दर तुरा घर्णा जीवन लूचा O N A कर दो कर दो अन्यानुय भाटे गामचोंवान पांस नमर पोनी एती मेरा हजारूं जीबरापाईता झाल यदि मेरा हजारों चेप्राबएता तारे प्रभुकुनित्या खरी रहते यदि मेरा हजारों चेप्राबएता तारे प्रभुकुनित्या खरी रहते तारे प्रभुकुनित्या खरी रहते तारे प्रभुकुनित्या खरी रहते यदि मेरा हजारों चेप्राबएता बाचा को रगत बग्यू मेरा गिला रपाप लाए धूना करार को यही रगत द्वरा मेरो मिला पिता साथ भयो मेरो मिला पिता साथ भयो प्रिष्ट को मेत्यो ले मैले पापि छामा पाए प्रिष्ट को मोरी उठाए लगोला मांचे भाए प्रिष्ट माति उचाली नाले प्रमीत्रा आत्मा मैले पाए यदि मेरा हजारो जीद्रा भयता तारे प्रभु को यो अनित्या परी रहा थे प्रिष्ट पापि धान प्रभु पुन सब्द लिति मिलाई बजू संपुर्ण बलाई को साथो मां कसरी ति मिलाई तुझू नदिर मेरा हजारो जीद्रा प्रभु क्रिष्ट को रिति उद्रा परदाच्यातियों प्रभु क्रिष्ट को रिति उद्रा ताकि माँ जासको ग्रिष्ट पापि ताकि माँ जासको ग्रिष्ट पापि त्याहां बात बैपस ना सकू त्हां बात बैपस ना सकू पापी लाइकी पाप आजो सनागे पाचाको संदुपिर अभ्यस्णा पांदचु पवित्र, पवित्र, सदेवा भंधि नातमास्त पैसादारंचु यदि मेरा जाला जुद्रा भ्यता आरे प्रभु को दित्या तो ही रहां दे प्रीपा निधार प्रभु कुन सब्द लिति मिला भजू संपुर्णा बलाई को साथो ना कशरी ति मिला भुजू कशरी ति मिला भुजू यदि मेरा जाला भुजू मेरो भीरो का हस्ता ले मेटी ए खुष कुम्री प्यू द्वारा मेरो भीरो का हस्ता ले मेटी ए खुष कुम्री क्यू द्वारा मालाय अभी अगलाउना सात्र कुम्री पनी आधार रहे ना तुनै पनी आधार रहे ना प्रिस्प्रा गात्ले मापुष कुम्री कुछू याए देत्यू अनिमा रगपाटा रहे कुम्री कुछू तभाए सतंत्रा भाए आलेलुया आमें यादी मेरा हजारो जैद्रा भेता तारे प्रभुको अमित्या दाली रहता क्रिपा निधान प्रभु कुन सब्दल तिमिलाई भजू संपुर्णा बलाई कू साथो मां कसरी तिमिलाई पुझू यादी मेरा हजारो हूँ हामें बाइबल कोरश गायरा प्रभुको दास बड़ा परमिशको बचन सुंचों संसार्मा सर्वा सेष्ट पुझ्त बाइबल पड़ो रमान व दिल व दिल जीवन म साह एक बन्चां ओ संसार्मा सर्वा सेष्ट पुझ्त बाइबल दुनिया में सबसे प्यारे पुझ्त बाइबल पड़ो रमान व रोज रूप रहों में खत्र कोई नहों ओ दुनिया में सबसे प्यारे पुझ्त बाइबल The best book to read is the Bible, the best book to read is the Bible Read it daily and obey, it will help you all the way, oh the best book to read is the Bible पटिम्प स्रेष्ट ग्रांदम वाइबल अनुदिनाम् पटिम्प नाम् प्रेम तोण नर्पनू ओ पटिम्प स्रेष्ट ग्रांदम वाइबल था स्टनुद प्रांदम वाइबल I want us to this afternoon just to talk about the Lord Jesus there is nobody else better to talk about we are going to read from Mark's Gospel chapter 1 and we are going to read an account in the life of the Lord Jesus it is an occasion that both Matthew, Mark and Luke record for us so that tells me it is very, very, very important it is the occasion when a leper comes to the Lord Jesus so we are going to read from Mark's chapter 1 verse 40 to 45 there came a letter to him beseeching him and kneeling down to him and saying unto him if thou wilt thou canst make me clean four times in this verse him there came a leper to him begging him kneeling down to him and saying to him I want to say this to you this afternoon the only person you ever need is Christ the gospel is not a religion the gospel is a person the gospel is a person here was a leper he didn't go to the disciples he didn't go to the priest he went to Christ he went to Christ you need Christ you don't need religion you don't need a priest you need Christ you need Christ the Son of God the leper came to him and who is the nation and who lives with the Muhammad Luke will tell you that he was full of leprosy From the top of his head to the bottom of his toes He was full of leprosy He needed Christ उसलाचे Chris की आउशक्ता थी The wonder of it चाही अशार चे पुन पुन बात ये है The eternal son of God उनन्ट परमेश़ पिता का पुत्र होनु चाही युँवा Anant परमेशर का पुत्र है Walking in the dust of Galilee's roads और अनन्त कर राजा गलील के रास्ते से होकर के यात्रा किया और वो चाहिए अनन्त परमेशो के शिहाशन में बिरजमान था और जसले बंड में थे हैं उज्याला होस वहले रहा जिसने एक से में का था उज्याला हो जा और उनके मुख से निकले वे बचन के द्वारा सारी क्या केते हैं सुरा चांद से तारे सब कर निर्मान हुआ और वहां चाहजे इस दर्ति में पठाईयो वालाई वह प्रिदी भी तल में भेजे गए there came a leper to him और आज उसके सम्ने जो है कोड़ी आया हुआ है why would he come? कोड़ी क्यों आया उनके पास? what did he have to offer Christ? वह प्रवेश्यों से कुछी बातों को चाहता है he had nothing to offer Christ और उसके पास कुछ नहीं है प्रभू को देने के लिए so our verse tells us he came and he begged him और प्रवेश्यों के बचल में लिखा हुआ है के प्रभू के समक्षा करके उसने बिंती की he had nothing उसके पास कुछ नहीं था and he recognized before the eternal son of God he was nothing और जा प्रवेश्यों मस्यी जो परमेश्यों का पुत्र हुना चाह नहीं है उसलिए जा बात को जान लिया कि प्रभेश्यों मस्यी को उसने कुछ नहीं चाहिये leprosy had stripped him of his pride प्रकुष्ट रोगी को प्रवेश्व मशीने जंगा किया प्रवेश्व मशीन ने कहा कि तरह कोड शुद्ध हो जाए अज तो जग्या में वो बसे को थियोड़ा समाज बारा बसकृत बाई को आवस्ता में बसे रहे को थियो समाज से बास्कृत हो करके उसका जीवन बैटी थो रहा था अब तो अब उपर के रहे थे आपने समाज में वो वापस हुआ उसके बाद अब जुन दिजा परवेश मसी को पाउ माँ चाहाई को थियो ते एदिन दे की चाहई उपर के रहे समाज में जाना सगे को था अजिस समय वो प्रवेश मसी के चर्णों फे आया उसके पश्यात व अपने समाज में वापस जाने की योग्य हो गया and he begged him but then it says this he knelt down before him if he begged him he was recognizing he was totally unworthy but when he knelt before him he was declaring the worthiness of the one he was before he recognized who he was my dear friend this afternoon you need to understand this that Jesus Christ is the son of God and he alone is worthy he alone is to be worshipped there is one God there is one mediator between God and men the man Christ Jesus and here he is and then he says he says I know you can make me clean there is no doubt in my mind that you have the power to heal me are you willing? are you willing? he couldn't empty his pockets of all his money and say listen I can pay for it he couldn't go back on his past life and say I've done this I've done that please heal me he was dependent upon one thing the willingness of the son of God to heal him the willingness of the son of God to heal him what would he do? what would he do? would he heal him? it says this यह इस तो बनिया को चा इस प्रकार से यहां लिखा हुआ है Jesus moved with compassion यहां लिखा हुआ कि प्रभू दया से भर गया My dear friend, I want you to understand the very first characteristic of God When Moses wanted to see the glory of God God hid him in a rock And he passed by Moses And as he passed by, he declared his name to Moses This is what he said The Lord, the Lord God Do you know what the next word is? The Lord, the Lord God merciful The very essence of God, He is mercy You don't need to appease Him You don't need to try and make Him love you He is merciful God is merciful It is the very first thing that He moves within Himself I thank God that He is merciful Ephesians 2 tells me this God is rich in mercy Ephesians 2 tells me this God is rich in mercy Ephesians 2 tells me this And he couldn't help but have compassion on Him My dear friend, this afternoon You need to understand this God looks upon you in all your sin And He loves you And He loves you You have no idea how much He loves you And you don't know how much He loves you Says Ephesians 2 God who is rich in mercy For His great love Wherewith He loved us Ephesians 2 tells me this God is rich in mercy And He saw you and He saw me in our sin And He saw you and He saw me in our sin And He was moved with compassion Then our verse tells us this He stretched forth His hand It's something very important That you need to learn from this miracle It's this Before He healed Him He touched Him Before He healed Him He touched Him He found a girl Here is this leper Nobody had ever come anywhere close to Him कोई भी भी बेक्ति उस कोडी के नजडिक नहीं जाना चाहता था और जो अनन्त का परमेश्वर के पूत्र का पूत्र जो प्रवेश्व मसी है जो प्रवेश्व में जो बिरजमान है आज़ त्यो अशुद्ध कोडी लाए चाहत बढाए को चुआ अपने हात को बढा कर उस अशुद्ध कोडी को चुआ आज़ यो बतले भने को राया कि उस लाए चाहत पकरी नहीं भायो अपद में लिखा हुआ है कि उसने उसे पकड़ लिया आज़ व अशुद्ध होदे हैं परव एसमर्सी तयों बढाए चुनुआ यो रभव एसमर्सी ने उसके आशुदधा के आवस्था में उसे छुआ और उसने उसके हाथ को पकड़ के कहा कि मैं चाहता हूँ तपहले एक दो में ध्यान देरे सुनो बहुते ध्यान पूर्बा किस बात को आप सुनिये आज हमें परि कवे मिश्ता कैशा हूँ प्रभेश्य मसिर ने कैसे महां बात हो प्यूसरों पतर से लेट सरा अठी आो पहला पत्रस का किताब दो अध्याए बताए को चाहिए बताता है पहला पत्रस 2 का 24 में who his own self bear our sins in his body. All your sin, all your guilt, all your filthy thoughts, he pour in his own body, and all your sins in his body. When my daughter was five years old, it was one o'clock in the morning, and she woke us up, and she was vomiting. She got up out of her bed, and from the bed to the bathroom, there was just a trail of vomit. You know what vomit smells like. Have you ever tasted somebody else's vomit? The very thought of it would make you vomit. Then how do you think Christ felt, when in his own pure holy body, he took your sin? And all the vileness of my life, He took in his own body. He took in his own body. I often say this when I preach the gospel. I often say this when I preach the gospel. He knows my sin because he's tasted every single one of them. He took our sins in his own body. He took our sins in his own body. My dear friend this afternoon, there is nobody else in this universe. and the universe. I should say that in the universe, there is no one in the universe. That has taken your sin that you deserve to die for. And the truth must be kept in the universe. We must be kept in the universe, but we must be kept in the universe. For the universe, we must be kept in the universe. And take it in the universe. in his body, that you might be forgiven. And the truth must be kept in the universe. But the truth must be kept in the universe. But in order that you might be forgiven. In order that the burden of your guilt and your sin might be gone. He came from the throne of glory. He came from the throne of glory. And he went to the cross of Calvary. And Calvary's cross came from us. And on the cross, he bore our sin. Do you think he wants to forgive you? Do you think he wants to forgive you? Of course he does. Of course he does. He will take our sins. He will take our sins. He will take our sins. Did he want this leper to come to him? Do you think he wants to forgive him? Of course he did. Yes, he wants to forgive him. Yes, he wants to forgive him. And tonight, He longs that there might be somebody here who has never trusted him as their savior to come to him tonight. To repent of your sin. To look at your sin as God sees it. And to look at the Christ on the cross as God sees him. The savior of sinners. And so, He calls to you tonight. Repent. Repent and believe on the Lord Jesus Christ. Repent. Repent. He is the only savior. He is the only one who can forgive you. वह मात्र एक बेखती है जो आपके अप्रादों को पापों को छमा कर सकता है वह मात्र एक बेखती है जो आपको अनन्त जीवन प्रताप प्रदान कर सकता है कुई भी और धर्म करम से यह काम नहीं किया जा शकता है क्रिश एशु ने मात्र हमें बचा शकता है और आज वो आपको बुला रहा है वो आपको बुला रहा है आपसे प्रेम करता है और आपके लिए मरा और प्रमेशर के देने हाथ में बिरजमान है और आपको बचाना चाहता है और तो कुछ दोगी वहां थे आयो वो कोड़ी उसके समीब गया और प्रमेशर कुछ थे आयो और प्रमेशर म स्थी के समग्छ आया प्रमेशर के समख्च आया अंव भुट्ने के प्राइशर करके उससे बिंती किया एक प्राश्न है क्या वो शच्मुच आया था तो आप सोच रहोंगे कि प्रभी इश्रमसी क्या हमें बचाश्च रहोंगे सुषार बचाया बचायेगा। एसे न्युवेट थे ला कि आप विशवस न्युवेट Sims आप सब्चायए house नो हो शक्ता कि मैं जो बोल रहा हूहँ आप विश्वास नखरें मुझे अप्या होश्किण का आधि का ऱ्माब्स हुषार नहीं है। आप मलाय चाहे मुक्तिदाता को आप सकता चाहिए नो हो सकता आप कहां कि मुझे मुक्तिदाता की कोई उशकता नहीं है Christ is the Savior परभु येशु कृष्ट चाहे मुक्तिदाता हुनुचा परभु येशु मसी उधार करता है Christ knows everything you've done परभु येशु कृष्ले तपाय को निमती संपून कुरा करी शकनुभाई को चाहिए जवेशु मसी ने आपके ने संपून बातों को पुरा किया है and Christ has died for everything you've done and so he just wants you to come to him and so he just wants you to come to him what is forgiveness God describes it in three ways in Psalm 103 he describes it for us Psalm 103 and verse number 12 as far as the east is from the west so far has he removed our transgressions from us I want you to notice he doesn't say as far as the north is from the south he didn't remove our sin from us for as far as the north is from the south you can measure the distance between north pole and south pole you see if we decided to go north tonight we would keep going until we got to the north pole and then we'd be going south and then we'd be going north again there is a distance between north and south but if we decided to go east tonight there is never a point at which you don't stop going east you can go east you can go east forever says God that's how far I have removed your transgressions from you I have removed them so far that they will never ever be associated with you ever again yes Lord God तुम्हारे पापों को मैं इतना दूर कर दिया प्रभू कहता है कि उस पाप को तुम कभी भी नहीं प्राप्त कर सकते हो थे नहीं कि आप में से कितने लोग है जो मुझे नहीं जानते हैं आप मैं खुशी नहीं चुआ यह गुराले इस बाद से मैं प्रस नहीं हूं आप मेरे भी जान जाएंगे कि मैं वास्तविक में काईसा वेकती था तुम्हारे प्रश्न करने थालनूंहंच लोंच कि यह मांत इच थीया किम अपुकेगो यह बातों को जानने के प्रस्ट ने करना आप चालू कर देंगे कि यह वेक्ति यहाज क्यों खड़ा है मैं आज आपको बताता हूँ कि यहाज मैं क्यों हूँ प्रभु ने उतर जिसे लेके दखिंग जितना दूर है उतना दूर मेरे अपराध हो को उसने हटा दिया इसाया को किताब चवाली से अध्याए में और इसाया को बाइस पत्मा चाहिए है आले चुट्टे परकार लिया बताई कुछ है और यहां चवाली से बाइस पत्मे प्रभु ने थोड़ा दूसरी तरीकर से इस बात को लेकिया है He says, I have blotted out as a cloud thy transgressions. There was a list one day of my sin. There isn't any more. There is no record of my sin in the sight of God. And there never will be. Because the blood of Christ has cleansed me from all my sin. He can blot out every one of your sins. Come in repentance to Him. And the record of your sin will be gone forever. But there's more. Then there will be more things that will be done. There are other things that will be done. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10 and verse 17 says this. Hebrews chapter 10 and verse 17 says this. Hebrews chapter 10 and verse 17 says this. Their sins and their inequities will I remember no more. You see, I could say, well, God, you've blotted them all out. But God, you know everything. But God, you know everything. Surely you still know my sin. Now, I will not remember your sins. Now, I will not remember your sins. Of course, God knows. I will not remember your sins. You know, the most amazing thing about this is this. I remember my sins. I remember our sins. He doesn't. He doesn't. He doesn't. He doesn't. But God does not. He says to me, what sins? He says to me, what sins? And the ones that say, I have no one of my sins. I will not remember them. I don't remember them. I will not remember them. I will not remember them. I will not remember them. Tell me. Is there a religion? that can give you forgiveness of sins? Is there a religion that can bring you into relationship with God? Is there a religion that can give you eternal life? Is there a religion that can give you eternal life? There is no religion. there is no religion. but there is a Christ. और तरह तेनेरे क्रिष्टोन नंचा, लेकिने आप रमेथ क्रिष्ट है, परमेश्वर का अनन्त का पुत्र, को लगेरे परमेश्वर का, वाले तब लाउप प्रेम गरन भाया और तब निमतिम भाया, जो आपसे प्रेम किया और आपके लिए बलिदान हो गया, who took your sins in his body on the tree and that he might save you from hell and tonight he asks you, he begs you, he preach with you to trust him and seek ye the Lord while he may be found call ye upon him while he is near और जब अपने नजी खुंदा हुदे वा लाग खुजनोस जब तक वा आपके नजदीख है आप उझे पुकार ले परभु एश्यु कृस्त है आउनोस परभु एश्यु कृस्ट है आउनोस तर्भु एश्यु में समख्षा पाए, समी पाए और जब तक वा लेपर लेपर जब आईनोस जैसे वो कौड ही वेखती आया तर्भु के शमख्ष उसी प्रकार से आप आईनोस वो पाएवस्ता मेही आप आईनोस और वहले चे आउनोस यह निकों बनाए दिनोंच वो पस्तापी हिर्दे लेकर के पस्तापी हो करके आप आए बलीव नुद जीजुस क्राइब रवेश्यु क्रिश्लाए विश्वास करनोस रवेश्यु मसी के उपर विश्वास करें और आप आउस्यवेश्यु मुक्ति को प्राप्त करेंगे और हमेशा के लिए आप अधार को प्राप्त करेंगे और आउनोस आईए और आउनोस आईये और मोख आऊ और प्रभू कहता है मेरे नजदीक आओ और प्रभू कहता है कि मैं तुझे विष्राम दूंगा और शारा बिश्व में वो एक मात्र बेखती हैं और जश्ले चाहिए तपले विष्राम दिने सकनों चा जो आपको भी श्राम दे शकता है आये आई पर मिष्राम ले ने हम रो बचल में चोटन में आशिष्थ देखा हूं अपने बचल में आशिष्थ देखा हूं जए में सकी प्रभलाई धन्यवातोष प्रभको जिवित बचन को लागे दयागरेरा दानवाई का हुनोंच शुचना को लागे आई दिनो हला प्रभको जिवित बचन को लागे आई प्रभको जिवित बचन को लागे अमेले सकीन लागे आजगो दिन अब हमी यो अंतिम मायका छूंग राज अयोशिवा पस्ची खाना भायरा आमेले विश्राम करनो पर्चा अब मा धेरे लामा कर देना थरे शूचना अचा मा अज़र अला हारदिक अनुरद गर्चू योटा जरूरी शूचना अचा कि अमरे शेफ्टी टेंकी को अनिके समस्य भागो कारनले पानी एक्तमी कम यूजगर देनो अचा अमी विकल्प तयार गरिया अल्छू दुचार बंटा को लागे तपायों ले जानना हूंचा सभई गरारू प्रभुले सभई गरा ठीक गरना हूंचू अमिले सभई कुड़ा मिलाई रेकाशू अब यानेरा योटा सुचना अचा अंधाज आई बीले मला ये सुचना देनो भागोतियो यह जिवन्द पानी को संबंद मारायाचा मा पड़र सुनाय देंचू प्रभुमा संपुन प्रियाजन हरु प्रति प्रेमी जयमसी छा जयमसी विशेश चनाय चाके जिवन्द पानी 2024 को पहिलो अंका को बितरण को संबंद मा निम्न मंडली हरुको लागे यह पवित्रमा सभामा उपलब्द गराईयेको छा यह पवित्रमा सभामा उपलब्द गराईयेको रहेचा यह बिविन्न अंका अरुको बितरण को संबंद मा संबंदित मंडली हरुले बुगस्टल वाट लेनुपन बिनम्र अनुर छा अपनो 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 जुनपने पर्ति हो जुँँँँच तवायर को लई जानुआ अला आई बुकस्टल वाट वाट बाहीरोयल मारचंग संपरगराखेर बाकिस्तानिय मंडली मदेश मंडलीयरुको लागी सारोन प्रात्ना भावनमा मंसित चार गते होने मंडलीयरुको उपवास प्रात्ना मा उपलब्द गराऊने जानकारी गराऊने जानकारी गराऊने प्रावनमा जिहुँदो पानी परिवार नप्रव योचेति शुचना हो तवरले बुचनु भायोला अब आमरो भोलीको शिवकाई को संबंदमा भोलीको शिवकाई को संबंदमा चै है भिहान परवात फेरी चै है 5-10 बजे होंछ परवात फेरी 5-10 बजे 15 बजे अनि साथ देखिया आठ शंबंदमा चैं फियामिली प्रियार होंछ पारिवारिक प्रावर्थना दियां देर सुननों वाला, टाइमिंग मा चलों, अगे आमिलाई, मिठ तरिकले आमरो पुर्द दासले बनी सकनु भाएगाचा, टाइमिंग मा चलनु परचा, एक दमीर आमरो, और दस बजे देखी, एक बजे सम्मा, आमरो बाई बजे स्टडी को समयो, मुख्या सेचन उने दस देखी, एक बजे सम्मा, एक बजे सम्मा आमने मुख्या सेचन, शकने शकिंच, एक बजे, देखी, दुई टिश, अता दुई बजे सम्मा, यह आमरो खाना को टाइम हो, दुई बजे सम्मा आदा गंटा, रेस्ट, नात नात वने, शाडे दुई में खाना खाना लाग सम्मप चाईं, बोली देशो उन्छा तीन देखी पाच सम्मा। पाच थीस पाच भजे पाच थीस सम्मा टीपरेक। अदा घंटा को टीपरेक। च्या पंद लेना शकना उन्छा। थोरे रिफ्रेस्ट होना शकना हुन्छा। पास्तिस देखी साथिस सम्मा इविनिंग बाइबल स्टडी यह ऐले को बेल गी कोषेवा आज वंद अली छीट उनेशा अधा गंटा पैला सेड़ुनेशा अथा पास्तिस शाडे पास्तिस देखी साडे साथ सम्मा यकुर अला धानमा राखनु वला अनि साथ देखी आठ प अनी डस बचे को समय और सुतने समय लाइट आप पुरह वदेगında आपने पर्सनल पाठ परने यावद कुरारु चैना बिरिशन वाला आज़ चाहिए भाइन जग आब शुचा नगार देश, कि अधने लिए भी आधकि राङ्टि शुचा य है, भोल भी गाद देखी फैमिली पिराइन पिराइन के लिए भाइन MOR जोचाए भाइन मिखेळ चैनी मिशेंचन देरी जाना संगय बसनु रामरो फैरे टांच चैनी को मन न परने ओरलाजद है फैरे तज़ दुछे की ingen फैरे तेसं così तुम न गहरें लिलिगा न भाई आपनो भाई आपनो बयिनी बयिनी को करनोस मेरा भाय को प्यारो थोकाई कती मिठो वननोस राथी कोई ख़ घुरे वने ख़नात्मा रे वने वन्च गे इंदीमा घुरे वने चाहिं रेकट गरना पटी ना लागनुस बलाई आसन पटी ना लागनुस समस्या हो, तपाइ गुरेगो और कोले नी बाँचा येशी कारानली गाता तयो समस्या हो, तपाइ आपो नीदाउने प्रयास गरनोरी तत तेले ध्यान न देनोरी चारे अर्थारो शुते गुशाओने, अले टाव को सोजाओ दीना सकना उचा यो चाहिए थेशात कुछ भाग शोजाए ना रिषाूँ नोग न रिषाू नोग नोग नो वाहला गौनिया आप फरी रिषाव। थेश्पेश न गरन हैं परमुष अलय कोद आसे परमुष्णोडम का नित न करने बगी कोई आरक। तेसे उठेर प्रात्ना गरन गरना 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 गरन यहुटा मुस्किल ले परना जानुछ, सब पोई लाटोगे वाने, ते चिंतागर्न शायना, अनि येसको मेले बनना होजय को करा, जूल लाइ, नुकाउट गरतीनु भाईवाने, देरे रिलिफ पाउने थिये, यहुटा देरे ठाउ गाया दिये गासा, कोई थामा ठाउचा बननेचा देरे रिलिफ प्याक शहां खाया, फ्याक शहां मेहीं, बन्हां को भाईवाने, खुटा मुस्किल भाईवाने, यहुटा माने, थामाने, शुटा माने, फूल माने बगिवाई ना, पल्लो छेव मापकताः पांच-साथ जाना माने गाणे बनचा, जोडीने के सि अल्ली सारे रहा, तेशो गरनु वहने राम्र होंचा, अनि तपाई नरी शाउनु वहला किर पाया, क्ये गरने तो, अबा, आमी एती जाना बसनु पर्शा, शेवा गरनु पर्शा, येसरे आमी ले अली कथी दुखा उठाउनु शीके वहने, प्रभुका महिमा होंचा, येस अबाई नसे तेख़े घरा मलाई मजाले सुतना मलाई बिलकुल मलाग दाईना, शक्दीनमा, ये, तपाई अले बन देश्ते ये भाव मु राके दिनोस, लाइक-माइड़े दिनोस, पर्मिशुरको महिमा होंचा, ये, अरको कुरा, सानो अनु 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 दजरोर लाई, है मख्यामापनी माक्षु, हमानली को अनु अनु तर्फावाटा, अथा व्यावस्तापन को तर्फावाटा पनी, ये, इनिंग को निम्ति, हमिले अर्व का वहर दाई भार थे रेवाएदियो, अनि तपा अब्दामा तपा अरुजाइ न थपी किना आ वनरें इंद इन उंचा आधा पेड़ खार न इंद इन उस्पिलिच अली कथी पर्खी इन उस तपाइं का पूगे न वहने वने त्यला कशेरी घर्नु पर्षा तेसला चे ध्यां देती न उस अजुरों राम राम्रो न खाएक अरु पार्षा रजी गए भाणे अरु वाल्यां और वा न श्तापं पाक्षाली अलीकथी इयकुरों मा अजूरों रहे धिया ध्यान पूराइदेने पाएकर अज़य सुरे मी त्यो ठाप्चि अन गेकुश न मिसे किचन ब्र गलम्र भाई आणना गुनिम्ति कसरी होन्छ, कल्लाई पूगेगो छाईना एस कुराना एक्दमी ध्यान दे दिने अला, आमरो हटली रिक्वेश्ट हो यह जाई, एसे कारन एस तपारले शाच्चे एसो गर दिनो भायवाने, सबय कुरा प्रभुका महिमा कुनिम्ति होने छा, अज है आमि आमरो है तरकारी कातने, रोटी पलने, रोटी बनावने अरुका भाब भयो, जिम्मा सपपई सित शिव छा, जिम्मा नव पामदाखरी सपपई गर महर्शु वंदे जाना अफ्ठार होन्छ, यह ज़िए गर भागो जस्तो लागयो, तेसे कारन ए अगरी भाणा मानने थब थप थप येगो माँ खसी होनोंचा के नी रास, खसी होनोंचा, प्रबुला धन्यवाद, जिम्मिवारी थप येगो तामरो हनी, ए रेना, एक तोड़ा पाय वने भाणा रिशा अरभ भाणा होता है नूँ आ यह ज़िए रास्व वने बने का बोली, ब्याना देखी की बेल का सम्मा भाणा बरतन शफा गाुने, तरकारी गातने, कातकूर को रोटी पोल ने खाना बानने बाननी थपियो के छैसे मा, खाना बानने बनी थपियो अरो, देसे लिए अरो पणी हम रा disciplines हभने हुआि, आम झाले रोटी पोल ने, वके रोटी बनी ने होना। हAI यसे गारन ये कांबर हफभिया है क्या के थपया ही तरकारी कातने रोटी बनावने और खाना बांने अवस्ति मंद़ली को नाम भताये गथै विया अगे तेसमा कोई थब भनेगो थेन तपायरोनी हो, है व्यान अटियो लिस्ट मेले याँ कोता अरायचुर इसमा थब लेखनु बादा कुनी छोटे को ना सक्षा रत्या व्यान व्यान नाम लेगारो, सभई मंडली अरूले इकाम अरू समाले देने अला, लेच अनि मंगल भार चाई व्यान देखी साजसमा पर्शी को गुरा, भाणा बर्तन सफागरने, तरकारी काटकुट करने, रोटी पलने, खाना बानने सभई एकाम पनील focus व्यान व्याटि मा वैका मनडली अरू, भागलूं मा वैका मनडली अरू, स्यांग्जा मा वैका मनडली यहाहरू सबय ले, इसबय काम हरू समाली दिननु वला, हामे हजर अलाई, रिक्वेस्ट करचाउ अनी सात्मा, केरे उता धाधिंको मंदली, गोर्खा का मंदली, सबय यह से लिस्ट्मा आऊचा है, तप हाहरू सबय ले, इस इसद दिन वला, कती लमजुंतिरौली ले नाउन अनि बुधवार चाहिं, बुधवार चाहिं माथी उल्लेखित संपुनकार यह दमासकस दांग, एलिम सुर्खेत, नियापोलिस, फिलाडेल्फिया, तिबेरियस, जेवासम्मा, रफिधिम, कादेश बन्या लगायत का सबई इस्थानिया संगति गरने तेया अंतरगत का पे अनि पर चाहिं लगायत, यह वात पस्टिम मरें इस्थाष्चानि अं यह पास्टिम तीरज cran pedirशे एफिलाडेल्फिया, तिबेरियस, जेवाजीरे, बैथनिया, बहतल सबाही यह निष्टम पर्णा हुंछा दुइत मंदलीज इंदियमा वनुछा भू हुआ सबाही यह निष्टमा पर्णा हुँचा अपनी भूटोल तिरकुल निष्टमा यानेर अरू यथी नम शुटेको सब्साइब मैं कथीम्हालई नम ली नाव लेना सब दिनों का निमधी, आमी अनुरोद गर्धा चौ, यसाने ढाली थभधक हुअ ना सो klणी को सब्सकिता जो गरबाद को करते हुआ आमी अनुरोद गर्धा चौ, यसाने ढाली अंद मbbeक्त पर्षत हुआ करना सब्सकिता . ए बाहिर अनावस्यक नगाए दिना होस्ट, इताल नगाए दिना होस्ट को गोप। अले नगारीके न संत पातन में अज़र को डिस्टोर्बाधीजना नहायो नहाएड दिना व खें cavmber कोप। सबीले मानि रहाजन यो करती वह रेस समय मा पता गारू पड़कीं संदेरे कुरार रहा है यसे गारंतिय कुरामा हमेलाई हमेले डिश्डप्न मानि दिऊं आप यसमाचे आमे एक दमे शांतस इते अनुसाथ शंगा रहा रहूं प्रभले श्तपारू सबीलाई आसे जिनन भा प्रवात फेरी को लागे चाहिं या हल बाटा शुरू है या हल बाटा शुरू है या दाजली बनी रहन भाई को सब्सक्राइम बैख यु李 को ले करेंगी में शुरू हमल फ्यूटो बडू करेंगी में अनुसाथ भले शे बाट फेरी में इसकारव प्रभुक मेहिं है गरणिये यह जग हमें जोनकाम गीतरु आये हेदाई आज ब्यान एक जान दाजुबाई का आवाज साड़े चार बजी प्रात्नगर्न बाको की अरको कोई बाइसेंगा बात गर्न बाको त्योचे मैं ले पतलावन शकीन तरह डिस्टब बहिदा आखेगो थियो प्रात्नगर्न बाको की जोडले अथावा अरको कोई भाइसेंगा बात गर्न बाको अनि त्योचे मैं ले पतलावन शकीना माथी बड़ा एसो कौशी मायरा हेर दाखेदी पनी पतलावन शकीना उनाता पहलो दिनमा ब्यलका यकुरा बनियेको थियो यस्तो उसमा हमीले मनमनमा प्रात्नगर्न परछा एक जानले अभास निकालेर प्रात्नगर्दा अरूला डिश्टाप होंचा कोई अलिक छीटो शुतन परने होंचा अस्षस्तता को कारणले उमारला पनी डिश्टाप होंचा अनि विशेश जवन भाईवे निहरला अनुरोद छा अब पंधालमा अपना अपनो तंबोमा गय कशी चाहीं अब तपारू अला अथावा धेरे बात न गरिदी नोश अर काको लागे आमिले जीवन भाईवे जवन भाईवे न भाईवे न भाईवे न होंचा आई ता प्रात्नगरूं दैलो प्रभू धनेबाद चाहंचंग आज ब्यानी को दिन दिखी आरादन उपासन मेच को शिवामा आशिष दी बक्षिन भायो अपना दासर को मुख पातर भाई बोली बक्षिन भाई को बचन हर को लागी धनिबाद चाउंचों सबै बचन आशिष को रक्षा गरी बक्षियों तेस प्रची जो खान्पिन को शिवामा भायो तेस प्रची फेरी दुई शेशन गरी यो बचन को शिवामा भायो प्रभु हामे अजुलाई धनिबाद चाउंचों इस सबै बचन हर को पनी रक्षा गरी बक्षियोंच बिन्ती शा अपना दाशोरू जजस लाई बचन उल्था गरना साथ गरी बक्षियोंच को लागी पेने अजुलाई धन्य बाद चाळांद चाउंचों तहे प्रभु प्रमेश्वर विशेश गरी कना बिभाग बिभाग मा परिश्रम गरी रहे का दुखा उठाई रहे का प्रियहर को लागी प्रात्म गर्शांचों रा प्रभु महारला आशी दी बक्षियोंच अजे अंतिम दीन समा महारले यो यो शेवा पुरा गर्नु परेकुछ साहत गरी बक्षियोंच। कति लाई बक्ष नुवा तहने बाद चाऊंचों अजे कति आउनदे चन रा आउनिवाला वला महारला पने शुरक्षेद लाई दी बक्षियोंच। आमरो यह बिंदी शा, कंपाउन बित्र कोई रोग बिरामी नभय का हाउन, पति व्रिद्ध बित्ध आउस्था का मातपिता हरु पनी छन, प्रभो मुहरको अजुलेने सुधिली बख्षियो, स्वस्तराकी बख्षियो, साना साना नाने केटकेटी हरु पनी छन, सभय रोग बिरामी होना देखी बचाई बख्षियो, जस्मा आशिस बीन होना देखी बचाई बख्षियो, विशेश कुरा आमरो ध्यान, इंटेंचन यह हो, कि हामी बचन सुने रा, त्रिप्त होना सको रा, आशिस को जो भारी बोके रा, हामी फर्कना सको रा, आपना लोगर ले, य अपना अपनो घर मंदली मा पनी बाट चुर गरनू परेको छा साथ गरी बोक्षिश किन बने सबे आउन शके का छायनन ऐसे का नुमाहारले पनी यो पवितरा मास अवक आशिश पाउनू पर छा अम्रों बीनती शा विशेश यो म्यूजिकल ग्रुप का बहर को लागे धन्य पाद चलाऊंचों जसले प्रकारले प्रभात फेरी लावन देखी एशरियो गीत मा बाजगाज बजावनामा साथ कुरैरनू भायको छा सबैलाई आशिश जी बोक्षिश प्रभो बिनती शा प्रहार्थन चा ए प्रभु परमेश्वर अब शेवा आजलाई यही अंतक गर प्रभु आमिलाई आजक यो रात्मा जाती आरमगर्णू छा साथ का दिबोक्षिश प्रभु का आगमन नभाय फेरी हामिलाई भलीको दिन देखन दिबोक्षिश चुरा इस्तै प्रकाले श्याक सभागी भायक ना आशिश प्राफ्त गरना सक्षों हामरो यही बिनती चा अब सभीकुराकु लागी हजुलाई धनेबा चड़ाउंदै शेवा गर्दागर्दै कति गलती भूल भायको छाबने छमा गरी बक्षिश पने बिनती प्रार्थना प्रभी इस्चु को नाम्मा पिता सुनी ग्रहन गरी बक्षिश आमें अब परमीशु पिता को प्रेम प्रभी शुखिश को नुगर प्रभीत्रात्मा को सबागीता प्रभी शुखिश को रगतले की नियेका चरा चरियरू जो हमी याचों विश्यको छोड को नाम चन सभाईकु सात्मा साथे जटी रोगी ब्रामी गाल गायते आस्तमा होस्पि हेर क्रुष्मा रग्तामी प्रभो तिम्र संपुन पापरो आपो मली हेर क्रुष्मा रग्तामी प्रभो तिम्र संपुन पापरो आपो मली पापय ना जान एशो रपूत्रा थिये तिम्र नीम्ति ने उनी पापबनी दिये विश्वस गारा सांचो उनको प्रेम मनाए यही नई हो इसर को प्रेम को भनाए प्रुष्मा बीचाओ तिम्रो पापको भनाए एशु मारे तिमी लाए बचाओ नलाए मन खोला पापो ना आजा मन खोला पापो ना आजा प्रभु एशुल स्विकार गरा सुसमाचार विश्वस गरेरा पप हरु मानी दिरा मन खोला पापो ना आजा सबैलाई जय मशी जय मशी मननु होस प्रभु एशु मशी की आमिलाई आशिस दिनो हुने प्रभु एशु मशी की आलेलुया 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 आलेल झाल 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 पारम प्रभु को आया मन्ने हरु कहाँ दारमे पाक का सूर्य एशुन पाफना पखेता रुना पारोग्यता लिये राउदा यहुने चन पारोग्यता लिये राउदा यहुने चन पारम प्रभु को भाया मन्ने हरु कहाँ बाच्छा जस्ते गोट बाटा नेश कने छौ रामा अंदे बुर बुर पूफ्रने छौ सत्रुहारु पुर्चे मिल्चे पारिने चन पारम प्रभु को भाया मन्ने हरु कहाँ सत्रुहँ कर दो कर दो कर दो कर दो